अस्सलाम वालेकुम। The NEWZ WAY में आपका इस्तकबाल है। ये हैं ख़बरों की सुर्खियाँ। डॉक्टर मनमोहन सिंह हॉस्पिटल से डिस्चार्ज। मेरी सेहत बेहतर, के टी आर। बानी अंजुमन मासूमीन मीर साबिर अली ज़व्वार के फ़र्जंद जनाब मीर जॉन बिन साबिर ने राशन किट्स गरीब आवाम में तकसीम किए। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी का आज रात फिर कौम से ख़िताब। बरतानिया में फंसे तीन सौ इकतीस अफराद हैदराबाद वापस। सहाफ़ियों को माली इमदाद फ़राहम करने से मुताल्लिक़ तेलंगाना हाई कोर्ट में दरख्वास्त। तेलंगाना में इंटरमीडिएट के पर्चों की जांच शुरू। डबीरपुरा डिवीज़न कॉरपोरेटर मीर बासित अली ने राशन किट्स तकसीम किए। अब ख़बरें तफसील से। साबिक़ वज़ीर आज़म डॉक्टर मनमोहन सिंह को आज दिल्ली के हॉस्पिटल से डिस्चार्ज कर दिया गया है। इतवार के दिन किसी दवा के इस्तेमाल से रिएक्शन और बुखार की शिकायत पर इन्हें हॉस्पिटल से रुजू किया गया था। सेहतयाबी के बाद आज इन्हें घर जाने की इजाज़त दे दी गई। इस दौरान मालूम हुआ है कि एहतियाती तौर पर साबिक़ वज़ीर आज़म का कोरोना टेस्ट भी करवाया गया और रिपोर्ट मनफी आई है। तेलंगाना के वज़ीर इंफॉर्मेशन व टेक्नोलॉजी के तारक रामा राव ने अपनी सेहत के तफसीलात माइक्रो ब्लॉगिंग के अहम साइट ट्विटर के ज़रिए शेयर की। इन्होंने इस खुसूसी में किए गए अंग्रेज़ी ज़बान में ट्वीट में कहा कि इनकी सेहत बेहतर है। गुज़िश्ता रोज़ सरसला के दौरे के दौरान वो एलर्जी की वजह से सर्दी का शिकार हो गए थे, जिससे वो कई रोज़ से जद्दोजहद कर रहे हैं। इन्होंने मज़ीद कहा कि वो अपने दौरे को अचानक मनसूख नहीं करना चाहते थे, क्योंकि इससे कई अफराद को मुश्किल हो सकती थी। इन्होंने मज़ीद कहा कि नादानिस्ता अगर इनसे किसी को तकलीफ़ होती है तो वो इसके लिए माज़रत ख्वाह हैं। एक शख्स ने इनसे इनके सेहत के बारे में पूछा था और कहा था कि वज़ीर मौसूफ़ के फ़्लू की अलामत से मुतासर होने पर वो काफ़ी मुज़्तरब है। इस शख्स जिसकी शनाख्त जी सुब्रमण्य शास्त्री के तौर पर हुई है, इन्होंने अपने ट्वीट में निशानदही की कि के तारका रामा राव को कोरोना वायरस से लड़ने में पेश पेश रहते हैं, वो अपनी सेहत का ख्याल नहीं रखते। इन्होंने कहा था कि अपनी सेहत का ख्याल रखें क्योंकि इनकी उम्मीदें वाबस्ता हैं।
बानी अंजुमन मासूमीन मरहूम मीर साबिर अली ज़व्वार के फ़र्जंद जनाब मीर जॉन बिन साबिर ने इस लॉकडाउन में अवाम की परेशानी को लेकर इससे क़ब्ल बारगाह मासूमीन पंजतन कॉलोनी में कई बार अवाम में रेशन किट्स तकसीम किए। इन्होंने फिर आज रेशन किट्स तकसीम किए। इसके बाद भी लोगों ने इनके सामने अपनी परेशानी का इजहार किया। इस पर इन्होंने 26 रमज़ान को अवाम में रेशन किट्स तकसीम करने का फ़ैसला लिया और इन्होंने कहा कि वो 26 रमज़ान को तकसीम करने का इरादा किया है। इस तकसीम के दौरान ख़वातीन में जॉन बिन साबिर की ज़ौजा और उनके मर्द बिरादरान हज़रात भी तकसीम करेंगे। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी आज मंगल को आठ बजे रात कौम से ख़िताब करेंगे। मोदी कोरोना वायरस से निपटने की कोशिशों के बारे में बात करेंगे। वज़ीर आज़म एक आला सतही इजलास की सदारत करते हुए वायरस पर क़ाबू पाने के लिए जारी कोशिशों का जायज़ा लेंगे। मोदी एक महीने के अंदर चौथी मरतबा कौम से ख़िताब कर रहे हैं। समझा जाता है कि सत्रह मई को ख़त्म होने वाले लॉकडाउन में मज़ीद दो हफ्तों की तौसी का ऐलान किया जाएगा। कोरोना वायरस की रोकथाम के लिए नाफिज करदा लॉकडाउन की वजह से मुख्तलिफ़ ममालिक में फंसे हिंदुस्तानियों की वापसी का सिलसिला हुकूमत हिंद की मसाई के नतीजे में जारी है। इसके हिस्से के तौर पर कल शब एक सौ इकतीस अफराद बरतानिया से हैदराबाद पहुँचे। एयर इंडिया की फ़्लाइट से ये अफराद बरतानिया से हैदराबाद शमशाबाद एयरपोर्ट पहुँचे। ये चौथी Vande Bharat Air India flight थी। Flight number A one one eight three nine ने पहले नई दिल्ली लैंडिंग की, जिसके बाद कल शब दो बजकर इक्कीस मिनट को इस तैयारे ने हैदराबाद के शमशाबाद एयरपोर्ट पर लैंडिंग की, जिसमें तीन सौ इकतीस मुसाफिरीन सवार थे। अपनी जान की परवाह किए बगैर कोरोना वायरस की वबा और लॉकडाउन के दौरान न्यूज़ कवरेज करने वाले सहाफ़ियों को माली इमदाद और दीगर सहूलियात फ़राहम करने का मुतालबा करते हुए तेलंगाना हाई कोर्ट में एक दरख्वास्त दाखिल हुई। रापुलू भास्कर नामी एडवोकेट ने हाई कोर्ट में दरख्वास्त दाखिल करते हुए हर एक सहाफ़ी को पच्चीस हज़ार रुपये की माली इमदाद और कोरोना वायरस से बचने के किट्स, मास्क, सैनिटाइज़र्स और हेल्थ इंश्योरेंस की सहूलत फ़राहम करने की हुकूमत को हिदायत देने की ख्वाहिश की। अदालत ने इस केस की समाअत करते हुए हुकूमत को नोटिस जारी कर दी है और दो हफ्तों के अंदर जवाब देने की हिदायत दी। तेलंगाना में इंटरमीडिएट इम्तिहानात के पर्चों की जांच के अमल का आज से आगाज़ हुआ। पहले साल दुअम के पर्चों की जांच की जा रही है, जिसके बाद साल अव्वल के पर्चों की जांच का इंतज़ाम किया जाएगा। रियासत भर में जुमला तैंतीस मराकज़ में पर्चों का जांच का इंतज़ाम किया गया है।
बोर्ड की जानिब से क़ब्ल अज़ीं के एक मरकज़ को अब तीन मराकज़ में तब्दील किया गया है। रियासती दारुल हुकूमत के महबूबिया मरकज़ के साथ साथ अब सेंट जॉर्ज ग्रामर और सुजाता कॉलेज को भी मरकज़ बनाया गया है। इसी तरह प्रगति महाविद्यालय जूनियर मरकज़ के साथ साथ इस मरतबा इसके कॉलेज की इमारत में डिग्री और पीजी कॉलेज भी पर्चों की जांच के मराकज़ बनाए गए हैं। कस्तूरबा गांधी सिकंदराबाद कॉलेज के साथ साथ मौलाना आज़ाद मेमोरियल नामपल्ली के दो इमारतें उर्दू मीडियम, ट्राई मीडिया के साथ साथ एक बॉयज़ जूनियर कॉलेज बाज़ार घाट में भी मरकज़ बनाया गया है। तेलंगाना भर में हर साल बारह मरकज़ पर पर्चों की जांच की जाती थी, ताहम अब इस मरतबा इस तादाद में इजाफ़ा करते हुए इसे तैंतीस कर दिया गया है। मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के कॉरपोरेटर दबीरपुरा डिवीज़न मीर बासित अली की जानिब से आज बालसटी खेत पर लॉकडाउन के सबब अवाम में राशन किट्स तकसीम किए गए। इस मौके पर एम एल सी जनाब मिर्ज़ा रियाजुल हसन अफंदी ने अवाम में राशन किट्स तकसीम किए।